हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टो ओर चैनल तो आज हम लोग डिसकस करेंगे लोर मेंस यूपी त्रिपल सी के जीके का सीरीज प्रेक्टिस्चन नंबर वन ठीक है यह सामान ज्यान सीरीज है यह यूद कंपेटिशन बुक से लिए गए कोश्चन इसमें लभग 355 प्लस क्वेस जोकी सारे इंपोर्टन कोश्चन तो छैय स्सितलर बास बैसे सब्सक्रांगे लेला तो चली स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को देखते हैं कैसे कई से पूछा जा सकता है किस तरीके से question बन सकता है ठीक है तो पहला question है और वीडियो पसंद आया तो लाइक और मिर्दा होती है वह अमलिये प्रकार की होती तो एंसर इसका हो जाएगा एपार्ट होती है ठीक है यह मिर्दाया थोड़ी उथली होती है उथली माने उभरी हुई और इनका रंग जो भूरा होता है और अब क Edu walked मैं ये अल्प अम्छली से अधासीन होती है साधालता इसमें चूना रहित मिर दया होती है इसमें चुना नहीं पाया एधाय गार इन चेत्रों में विश्यषकर बागवानिरा के से जाती है तो एंसर इसका ये पार्ट से ही हो जाएगा, अगला प्रस्न देखते हैं, किसी प्रणाली पद्धती सर्वोत्तम उप्योग सुनाश्चित करती है, किस प्रकार भूम का या भूम प्लस रम कर, या फिर भूम प्लस रम प्लस पूझी का, या फिर भूम प्लस रम प्लस प्रबंद का तो देखे किरसी प्रणाली पद्धती जो है वह एंसर डी पार्ट हो जाएगा उसमें भूम आएगा श्रम आएगा पूंजी आएगा इसके बाद प्रबंद आएगा ठीक है यह सरवत्तम उपयोग में इसमें इसका योगदान होता है जिसमें प्रबंद का मलब इन सब के साथ भूम आश्रम पूंजी के साथ प्रबंद का भी सरवत्तम योगदान होता है तो इसका डी पार्ट सही हो जाएगा अगला प्रसन देखते हैं गुलाबी कीड़ा यानि कि पिंक बॉल वार्म किस फसल का सत्र है किस फसल को नुकसान करता है तो यह नुकसान कर देखते हैं लग किसान किरसी ब्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी यह बताना है देखिए इसकी अस्थापना की गई थी 18 जनौरी 1994 को एंसर इसका यह पार्ट से हो जाएगा किरसी यह सहकारता विभाग दोरा यह स्थापित किया गया था और ठीक है इस संगठन का मुक उद्देश जो था वो था किरसी ब्यापार परियोजना को स्थापित करने वाले निजी निवेशक और बैंकों की भागी दाई से किरसी ब्यापार को सुगम बनाना तो एंसर इसका यह पार्ट सही हो जाएगा अगला क्वेशन देखते हैं मोहनी किसकी किस्म है ठीक है मोहनी जो है वो मूंग की बराटी एंसर इसका यह पार्ट सी हो जाएगा मूंग की किस्म होती है मोहनी इसका विकास जो है नए दिल्ली आई ए आर आई के द्वारा किया गया था अगला प्रस्न देखते हैं केंद्रिये रेशम अनसंदान केंदर इस्तित है तो इसका इंसर हो जाएगा पश्ची मंगाल में इस्तित है और ये 143 यानि 1943 में स्थापित किया गया था तो बी पार्ट इसका सही हो जाएगा नेस्ट कोश्चन है राष्टिय किरसी विपरन संस्थान के स्थापना कब हुई थी सरी कहा हुई थी तो राष्टिय किरसी विपरन संस्थान के स्थापना राजस्थान की राजधानी जैपूर में जाता है payment balance देखिए भुक्तान संतुलन का परियोग जो है वो किया जाता है आयात और निर्यात में एंसर इसका import and export हो जाएगा इसके संदर्व में किया जाता है भुक्तान संतुलन से आसा है किसी निश्ची समयावधी में किसी देश के निवासियों और सेस विश्च के मद्ध वस्तूओं सेमाओं और परिसंपतियों के लेंदेन के विवरंड से होता ह है इसका answer c part सहीं हो जाएगा next question देखते हैं निम्डेकित राज्यों में से कौन आर्थिक द्रिष्ट से सबसे कमजोर सबसे उपर लेकिन लिंगा अनुपात के आधार पर सबसे नीचे है यह बताना है ठीक है तो इसका answer हो जाएगा और डीपात हर्याना हर्याना जो लिंगानुपात के आधार पर सबसे नीचे है और आर्थिक द्रिष्ट से सबसे उपर है ठीक है तो बिद्थी विगे बिकल्प में हर्याना का जो लिंगा नुपात हो है 879 889 प्रत 1000 पुरुस पर महिलाए है यह लिंगानुपात होता है और यह भारत की सभी राज्यों में सबसे कम है जबकि हर्याना राज्य जो आर्थिक दिश्टी से समर्द राज्य होता है मद्द परदेश की बात किने यहाँ पर लिंगानुपात है वो है 931 महराष्ट में है 929 पस्चिम मंगाल में है 950 और सबसे अधिक अगर बात करें लिंगानुपात किस परदेश में तो केरल परदेश में इसका अंसर आहर्याना होगा अगला कोश्चन है भारत में सिक्के जारी करने के लिए कौन अधिकृत है यानि कि भारत में सिक्के कौन जारी करता है तो भारत में सिक्के जारी किया जाता है Ministry of Finance, यानि कि बित्व मंत्राले द्वारा जारी किया जाता है, एक रुपे के नोट और सिक्के का निर्गमन बित्व मंत्राले भारत सरकार करता है, इसके अत्रिक समस्त करेंसी नोटों का निर्गमन भारतिय रिजर्ब बैंग करता है, यानि कि आरविय करता है, अगला 26 मार्च 2015 को रूपे जारी किया गया था रूपे कार्ड का सुभारम किया गया था ठीक है रूपे कार्ड सबसे लोग परिये पेमेंट गेटवेस में से एक है रूपे में अंतर राष्ट्रिय भुखतान प्रनाडी बीजा और मास्टर कार्ड की तरह बहुत सारी कहीं अगला कुश्चन है भारत में राष्ट्रिय आयक का आकणन या आगणन कौन सा संस्थान करता है तो भारत में राष्ट्रिय आयक का आकणन जो है वह सी एसो दोरा किया जाता केंद्रिय सांखे की कारियाल है एंसर इसका भी पार्ट सहीं हो जाएगा ठीक है केंद्रिय अपना किया गया था 1951 में ठीक है और यह प्रारंब हो गया था 1989 में सांखी के एकाई के रूप में प्रारंब किया गया था ठीक है इसावी रेंज जिस उत्पात के लिए जाना जाता है। प्रवट प्रवट कहांther कहां प्रवट कहां ? उलंपस इस परवट अडी Sondas परवत, Allisonian परवत रूस्त परवत विर्च परवत मैकेंजी परवत इसारे कनडा में रूस में काकेसस और युराल परवत हнов at नाखेंगे में फिल्त ग्याती है आधा प्रेशन देखते हैं कोकोस प्लेट किनके मद्द पाई जाती है तो कोकोस प्लेट जो है वो मद्द अमेरिका और प्रसांथ के प्लेट होती है तो इसका एपार से ही हो जाएगा मद्द अमेरिका तथा प्रसांथ प्लेट ठीक है नेश्ट कोशन देखते हैं निमन-राजियों मेंसे किस राज में जाड़े के मौसम में बारिस होती है। quarantine यहां पे लोटते हूए मांसून में बारिस की जाती जो की जाड़े में पढ़ता है तेका एंसर इसका तमिलनाड मैं शीत काली इन वर्षा उत्री पूरवी मानसून से होती है वर्षा रिक के बाद जब मानसूनी पौने लूडती है तो वह बंगाल की खाड़ी से गुजञने के बाद उसमें कुछ आद्रता आ जाती है और जब ये तमिलनाट तर से ठक्राती तो यहां वर्षा करती हैं और इसकर भी पार सगया निश कोईए सनVIS ने मानसून का निर्वतन इंगित ल्ए कैता है किकी इस संसूर से तैनी हों जा अचाएगा निर्वतने से सबुर सकता है ठीक है से निट निर्वतन इंगित होता है तो इस प्रकार इसका तीन सी पार से हो जागा एक दो और तीन अगला कोश्य ने निर्म लिखित में से कौन सी परक्रिया जल चक्र में नहीं होती देखें जल चक्र में संगनन होता है अंता स्पंदन होता है वास्पी करन भी होता लेकिन संयोजन नहीं होता है तो इंसर इसका यही डी पार से ही हो जागा संयोजन की किरिया नहीं होती है जल तीन अवस्थाओं ठोस द्रो और गयस के रूमें पिर्थी पर उपलब्द है जल चक्र अपनी इस्तिती बदलते हुए चलता रहता है जिससे जल चक रत्वा जल पिग्याने चक्र कहा जाता है यह संपूर्ण प्रक्रिया छे भागों में होती है ठीक है पहला है वास्पी करन दूसरा द्रवाण तिसरा है वरसन चौथा है अंता स्पंदन पांचवा अपवाज और छठवा संग रहान ठीक है इसमें जो संचना प्रक्रिया या फिर संयोजन कंपोजीशन नहीं पाय ज गर्दफ्शे करेक फशन ट्रकिया फानट मेरे जाए हमधाबाद तो इन में से न्यदकर और चाहर के सबसे निकष्ट है । कर्क्रेखा के सबसे नर्डीग, सहर क्वा उन्सा है। जबलपुर एम्धाबाद। appreciate history उन्सिटेखर यंदि में से जबलपुर जो है। distingu और मैं मिजडेश से ऊकर गुजड़ती है। अगला कॉछन है बारत में अस्थानिय सुसासन के हैं यह बताना है देख Carolyn Sosasant के बारे में दो कफना Wid pray ă दूसरा कधिन ने जनप्त योझना समित صछिना राज विधाय का द्वारा की जाती है तो इस दोनों कफन अस्थानिय सुसासन के बारे में सही है ठीक है प्रतेग जिलास्तर पर एक जिलायोजना समीत का घठन करेगा जो जिले की पंचायतों और नगरपालकाओं दौरा यह तयार योजना को संगठित करेगी और जिला अस्तर पर एक विकास योजना का प्रारूप तयार करेगी राज विधान सभा इस संबंद में निम्ण बना सकता है पहला है जिला योजना समितियों की सरचना इन समितियों के सद्धियों की निर्वाचन की तरीका इन समितियों की जिला योजना की संबंद में कार इ इस तरीके से इसके दोनों पार सही हो जाएंगे और इनियमर करती के प्रक्रण का चुनाव द्राइब अवस्ट हो जाना चाहिए एपार यह सही है राष्टपती अपना पद्भार गरहन करने की 320 वर्स तक पत पर रहेंगे यह भी सही है राष्टपती का का दिकारी आने तक का कारकाल की तो इस तरीके से राष्टवदी चुनाव के बारे हम हो गया अगला प्रसंदेखते हैं यद उपाध्यच लोग सभा के अध्यक्षता कर रहे हो तो उन्हें एक अधिकार प्राप्त है कि वह कौन सा अधिकार इनमें से प्राप्त होता है अगर वो लोग सभा के अगर उपाध है मत बराबरी के अवस्ता में मद्दान कर सकते हैं डी पार्ट है अध्यक्ष की अनुपस्तिती में संसत की सभा की अधिकार प्राप्त है वह हो जाएगा सी पार्ट मत बराबरी की अवस्ता में अपना मद्दान कर सकते हैं ठीक है तो इसका इंसर सी पार्ट से ही हो यह बताना है तो इसमें से राज्यों के मुखमंत्री संग राज्यों छेत्रों के परसासक छटा है प्रदान मंत्री छह संग यह मंदर सदस और सभी राज्यों के परसासक और डी पार्ट है प्रदान मंत्री राज्यों के मुखमंत्री और सभी राज्यों के परसासक तो इस तरीके से इसका इंसर जो सी पार्ट से हो जाएगा यह अनुच्छे 263 के अनुच्छे 263 के अनुच्छ यद किसी समय राष्टपती को यह प्रतीत होता है कि ऐसी परिसद की अस्थापना से लोग हिद किसी द्होगी तो वो अपने आदेश द्वारा ऐसी परिसद की अस्थापना कर सकेगा अंतर राज्य परसद में प्रधान मंत्री तथा उनके दोरा मनुनियत किये गे छे केंद्रिय कैबनेट अस्तर के मंत्रियों के अत्रिक इनमें सभी राज्यों और उन संग राज्यों छेत्रों के मुख मंत्री भी सामिल है जिन में विधान सभा है जिन संग राज्य छेतरों में विधान सभा नहीं है उसमें प्रसासक तथा जिन में राश्टपती सासन लागू है उनके राज्य पाल सामिल है प्रसान मतरी इस परसत का अध्यच होता है अंतर राज्य परसत का मुख्यकार जो होता है वो होता है तो राजियों को सौब दिया जाते हैं देखिए जो टैक्स है ए पार्ट में दिया गया है अंतर राजिये व्यापार यूम वाड़िज के दोरान माल के क्रे और विक्रे परकर या फिर अंतर राजिये व्यापार यूम वाड़िज के दोरान माल के पर पर परकर या सी पार्थ को यह संग्रायर दनƯ दें था ठीक है तो इसका ये पार्ट इसी पार्ट से होटाई नेश्क कुछ संसाद मक संसा clapping निमने सदन के प्रत्ज़ाism कि जवाब देही है ठीक है तो देखे कि सदन के प्रत्य अनि की जवाब देही कौन सा होता है तो प्रत्यक्ष और निरंतर यानि डारेक्ट और कांटिनिवस जवाब देही होती है यानि कि संसदिये सासन व्योस्था में संसद के निम्न सदन के प्रत प्रधान मंत्रियों उसकी मंत्र परशत की जवाब देही प्रत्यक्ष और निरंतर होत पर प्रधान मत्री सहित मत्री परशत को त्याग देना पड़ता है तो इंसर इसका जो है एप पार्ट से हो जाएगा अगला कुश्चन है भारतिय समधान में निम लिखित में से किसे को मूल कर्थब के रूप में समलित नहीं किया गया है तो देखिए उन उच्च आदर्सों का अदर वा समान पालन करना जिन्होंने हमारे राष्टी संग्राम को प्रेडिक किया था बी पार्ट है बैग्यानी सुभाव मानवतावाद और ज्यांच तथा जियुम सुधार की भावना विक्सित करना इसमें से जो सामिल नहीं किया गया था वो था अल्प संख्यों की रक्षा करना तो सी पार्ट से हो जाएगा बैल से समिदान संसोदन 1976 द्वारा अनुच्चेद इक्याउन का यानि कि मौलिक करतब को जो श्थापित किया गया था जोड़ा गया था उसमें अल्प संख्यों की रक्षा करने का प्रावधान नहीं है इस तरी के सेंसर इसका सी पार्ट से हो जाएगा बाकि यह तीन जो हैं एब और डी में यह मौलिक करतब के अंतरगत आते हैं इनको जोड़ा गया था नेश्ट को सम्मिदान के ब्याल से सम्मदान से जुद्वारा निम लिखित में क पाठ उद्योगों के प्रवंधर में कामगारों की सहवागता काम सिच्छा और साल्वनिक साहता पानी कदकार स्यंकों के लिए निर्वाय योग बेतन काम और मानवे दसाय तो इसमें से जो बताना है कि काउन सा जोड़ा गया था तो उसका एंसर हो जाएगा भी पार्ट ठ संसोधन को मिनी सम्मिधान भी कहा जाता है 1974 में हुआ था इसके दोरह नीट निदेशक तत्तों संसोधन भी किया गया था इसके तीन नए नियम नीदेशक तत्तों में सामिल किया गया था पहला है समान नय और निशुल्ख बिधिक सहायता अनुच्छेद 49 का के तहद ये सा गया था इसके बाद तीसरा परियावरण की रक्षा और सुधार तथा वन जियों की सुरक्षा यानि के उन्चेद 48 का यह भी जोड़ा गया था तो इस तरीके से तीन ने नीत निदिस्वत्त को भी जोड़ा गया था ठीक है बैल से समयदान संसुद्वारा तो आंसर इसका भ यही गलत है ठीक है सी पार्ट यह प्रतसेद का मतलब टूबी सर्टिफाइड नहीं होता प्रतसेद का मतलब रिटाब प्रोवीशन ठीक है रिटाब प्रोवीशन तो यह एंसर इसका यही सी पार्ट से हैं सुमेलित यही नहीं बाकी तीनों सुमेलित हैं नेक्ट को इसन द तीज को टीकंडी मार्च करके दान्डी में नमक कानुन को तोड़ कर गांधी जीने सबने अउग्या ऑंधरों का प्रारम किया था फाइनली इसमें पूछा गया देखिए अंदता लिखा हुआ यानि कि फाइनली तो फाइनली सब ने अग्या अंदरन को 1934 में रोक वे दिया गया था समसानी नियंठी इस धो सियसेथें की स्थापना से संबस्थ था किसे नंद्ध कोई समस्येशन के हैचे olm लिख पंडर जी चुब फाइब में किया था कलकत्ता यह सब याद रखने वी सब पूछा जा सकता है तो एंसर इसका सी पार से हो जाएगा कि नेच को संदेखते हैं नाटू नाटू मैरीज एक्ट किस वर्स पारिद किया गया था तो नाटू मैरी एक्ट या फिर सिविल मैरीज एक्ट जो अधनियम के दौरा लड़कियों की विवा निमतमाई 14 वर्स लड़कों की 18 वर्स निर्धारत की गई थी इस अधनियम के दौरा बहुत पत्नी पर्था को भी समाप्त कर दिया गया था तो एंसर इसका बी पार्ट से हो जाएगा नाटू मैरीज एक्ट को अधारा सो बात्तर में पारित किया गया था अगला प्रसन देखते हैं सरी लास्ट प्रसन है इस प्रेक्टिशेट का सत्य सोधक समाज की अस्थापना किसी ने किया था तो सत्य सोधक समाज की अस्थापना ज्योतिवा फुले द्वारा किया था ठीक एंसर इसका बी के आडंबर और उनके अवसरवादी धार में गरंतों की बुराईयों से निम्न जातियों को बचाना ठीक है इन्होंने 1872 इस भी में इनके पसिद्ध पुष्टक है गुलाम गिरी जो तिवा फुले द्वारा लिखा गया था तो यह भी याद रखना है ठीक है तो इस तरीके स यह आज का प्रेक्टिस सेट सेट वन जीके का समावत हुआ आप लोग कमेंट करके फीड़बैक देख सकते हैं ठीक है और यह जीके के एक दो ही आएंगे जिसे कि आपको पता तर जाए कि इस तरीके से कोश्चन पूछा जाकता है ठीक है इसमें 35 कोश्चन है अगले में भ करते हैं यहीं पर और मिलते हैं नश्टी दिन तब तक के लिए थैंक्यू